स्वागत है आपका हमारे channel marketplace geeks number one seller assistant. आज हम जानेंगे Zomato Partner App पर डायरेक्टली आप फूड आइटम्स के फोटोज किस तरह अपलोड कर सकते हैं और जानेंगे फूड फोटोज क्यों ज़रूरी है आपके Zomato Menu पर। हमारे काफ़ी रेस्टोरेंट्स को ऑनलाइन ले जाने पर पाया गया है कि जिन रेस्टोरेंट्स के फूड आइटम्स के इमेजेस अपडेटेड है उन्हें लगभग 60% ज़्यादा ऑर्डर्स आए हैं। तो चलिए जानेंगे हम अपने रेस्टोरेंट के फूड आइटम्स के इमेजेस किस तरह मोबाइल द्वारा ही अपडेट कर सकते हैं। हम जानेंगे अपडेट, ऐड और रिप्लेस किस तरह कर सकते हैं। तो जो पहली चीज़ है जो आपने करना है वो आपने ढूंढना है वो कौन से आइटम्स है जिसके आपको फ़ोटोज़ ऐड या अपडेट करने हैं। अगर फ़ोटोज़ ऐड करने हैं तो आपने पहले मेनू पे जाना है। मेनू पे जाके आप वो आइटम सेलेक्ट करिए, फूड आइटम जिसका आपको फ़ोटो अपडेट करना है। अगर आपका मेनू काफ़ी बड़ा है तो ऊपर दिए गए सर्च बॉक्स में आप अपने फूड आइटम का नाम डाल सकते हैं और आप सर्च कर सकते हैं, आपको वो प्रोडक्ट मिल जाएगा। आप ऐड फ़ोटो पे टैप करें और अगर आपको फूड फ़ोटो रिप्लेस करना हो तो कैमरा बटन दिया गया है आपको, उस पर क्लिक करें और आप फूड फ़ोटो को रिप्लेस कर सकते हैं। पहले से खींची हुई फ़ोटो को आप अपनी गैलरी से इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आपको नई फ़ोटो खींचनी हो तो यूज़ कैमरा पे जाए और जोमेटो गाइडलाइंस के हिसाब से फ़ोटो खींचे। फ़ोटो सेलेक्ट करें और अपलोड पर क्लिक करें और आपकी फ़ोटो अपलोड हो जाएंगे। ध्यान रहे आपका food product image rectangular box के अंदर ही हो, आपका फूड या प्रोडक्ट सेंटर में अलाइंड हो। फोटो अपलोड करने से पहले आपको नीचे प्रीव्यू ऑप्शन आएगा, आप देख सकते हैं प्रीव्यू पे क्लिक करके कि फ़ोटो आपका कैसे दिख रहा है कस्टमर ऐप पर। अगर आप संतुष्ट हैं तो आप अपलोड पर क्लिक करिए, अगर आप संतुष्ट नहीं है तो आप एडिट पर क्लिक कर सकते हैं। अपलोड क्लिक करने पर आप देखेंगे फ़ोटो अपलोडिंग बता रहा है। फ़ोटो अपलोडिंग हो जाने के बाद ये रिक्वेस्ट जाती है जोमेटो टीम के पास। फ़ोटो सक्सेसफुली अपलोड होने पर आपको बताएगा फ़ोटो इन रिव्यू। आप नीचे भी देख सकते हैं photo uploaded and send for review. अगर आपकी फ़ोटो रिजेक्ट होती है तो आपको बताएगा फ़ोटो अपलोड फेल। चिंता करने की कोई बात नहीं है, आप दोबारा रीट्राई पे क्लिक करें और आप फ़ोटो को अपलोड कर सकते हैं। जोमेटो की इमेज गाइडलाइंस को डिटेल में जानने के लिए हमारे वीडियो में दिए गए डिस्क्रिप्शन में एक लिंक आप पाएंगे, आप उस लिंक पर उस वीडियो को पूरी तरह देख सकते हैं। जोमेटो से जुड़ी सभी तकनीकी सहायता के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं plus nine one double eight seven nine six double eight one double six पर। Thank you.